नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डोक्तर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे की पेंटाकाइंड टेबलेट का उप्यो whipping conditions में किया जाता है. पेंटाकाइंड टेबलेट को कैसे लेना चाहिए और पेंटाकाइंड टेबलेट की वज़ से क्या side effects हो सकते हैं? और यह भी डिसकस करेंगे कि Pentakind टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Pentakind एक brand name है Pentakind टेबलेट के अंदर salt composition pentoprajol 40 mg होता है Pentakind टेबलेट पेट में उत्पन होने वाले acid की मात्रा को कम करती है Pentakind टेबलेट का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर Pentakind टेबलेट का उप्योग किया जाता है Pentakind Tablet को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़ा से होने वाले Side Effects को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़ा से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन Side Effects को रोकने के लिए भी आपका Dr. Pentakind Tablet को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है ज्यादा तर अंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य Side Effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए अंटिबायोटिक दवाओं की वज़ा से ये Side Effects ना हो इसलिए आपका Dr. Pentakind Tablet को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है इसके अलावा Pentakind Tablet का उप्योग कुछ Medical Conditions जैसे Gastric Ulcer, Acid Reflux और Jolinger-Ellison Syndrome को ट्रीट करने के लिए भी Pentakind Tablet का उप्योग किया जाता है Jolinger-Ellison Syndrome एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में Acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है अब हम डिसकस करेंगे की Pentakind Tablet की वज़े से क्या Side Effects हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Pentakind Tablet की वज़े से कोई Side Effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Pentakind Tablet की वज़े से कुछ सामान्य Side Effects हो सकते हैं जैसे पेट में दर्ध होना, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर की मासपेसियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वदस्थ होने की समस्या हो सकती है इसके अलावा Pentakind Tablet की वज़े से कुछ व्यक्तियों में Cubs की समस्या भी हो सकती है लंबे समय तक Pentakind Tablet का सेवन करने से यानि कई महिनों या कई सालों तक Pentakind Tablet को लेने से शरीर में Vitamin C, Vitamin B12, Calcium, Iron और Magnesium की कमी हो सकती है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Pentakind Tablet को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए लंबे समय तक या दिन में कई बार Pentakind Tablet को लेने से ऑस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है Pentakind Tablet की वज़े से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है जब Pentakind Tablet का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से Pentakind Tablet को ले रहे हैं तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की पेंटाकाइंड टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है आमतर पर बारा साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्तर पेंटाकाइंड 40 MG टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं पेंटाकाइंड टैबलेट को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए पेंटाकाइंड टैबलेट की दोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको पेंटाकाइंड टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए प्रेगनेंट महिलाओं के लिए पेंटाकाइंड टैबलेट का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं को पेंटाकाइंड टैबलेट को लेने की सला दे सकता है और स्तन्पान करा रही महिलाओं में Pentakind Tablet मा के दूद के जरीए बच्चे तक पहुँच सकती है और दूद पीने वाले बच्चे में Side Effects पैदा कर सकती है इसलिए स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए Pentakind Tablet का सेवन करना recommended नहीं है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद